दोस्तो नमस्कार भारत रेल्यात्री चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो जैसा कि आप लोग जानते होंगे नहीं जानते हैं तो इस वीडियो में जान लेजिए कि देवघर से डिबुडुगर के लिए एक नई ट्रेन शुरू होने वाली है और इस ट्रेन का जो पहले रूट निरधारित किया गया था वो कुछ इस तरीके से था मैं आपको दिखा देता हूं जैसा आप जानते होंगे कि जैसीरी के पास यह जो है यह देवघर रेलवे स्टेशन है और पहले जो रेलवे स्टेशन रूट इसका निरधारित था कि देव कि इस ट्रेन का यहां पर इंजन रिवर्स होता फिर इंजन रिवर्स होने के बाद यह जो ट्रेन है रामपूर हाट से तिन पहार और फिर तिन पहार नहीं मतलब कि यहां पर से ही पाकुड पाकुड के पास से जो बोनी डंगा लिंक के विन है जानते होंगे पाकुड से ब अब देख पारे होंगे कि मालना टाउन होते हुए फिर यह आजम नगर रोड जो यहां पर आपको दीख रहा है और फिर यह बरसोई होते हुए किसंगंज होते हुए और फिर किसंगंज से आगे फिर यह निव जलपाई गुड़ी होते हुए फिर यह निव कुछ बिहार आत नियू बोंगाएगों जंक्सन आती फिर ये इस तरीके से रंगिया आती और फिर रंगिया से फिर ये ट्रेन गुहाटी आती और गुहाटी से फाइनली फिर वो आगे डिवरू गड़ की ओर जाती ये था पूरा पहले का रूट लेकिन अभी क्या हुआ है कि निसिकान पूएजी अंग परदेश के लिए कितना काम कर रहे है अब ये ट्रेन मोहनपूर से घूम कड़के हस्टीहा आजाएगी अब दुमका नहीं जाएगी है दुमका रामपूर हाट मालदा ये सब जो छेत्र थे इन से इस ट्रेन को छीन लिया गया है अब ये ट्रेन क्या होग कि देवगहर से मोहनपूर होते हुए हस्टीहा आएगी हस्टीहा से फिर ये ट्रेन बारा हाट होते हुए क्या होगी कि भागलपूर आजाएगी बारा हाट होते हुए भागलपूर आजाएगी भागलपूर से फिर ये ट्रेन जो है बड़ियारपूर होते हुए फिर ये म लोंगेर आजाएगी जामालपूर्वायिंक केविंद्व और फिर सब्दलपूर्ण होते वे वाइलिंक केविंद्व हैं से फिर अपना रूट कर लेगी जो पहले था मतलब बर सोई से लेकर के रामपूर हाट जो पहले इस तरिके तोप यह जाण लिज़िंगी कि मोहनपूर से लेकरके बढ़ सोई तक है पूरा रूट ही चेंज हो गया जो पहले मोहनपूर से जो ट्रेन इधर आ जा रहे थी वह autops इधर आएगी बढ़ सोई से आगे मोहनपूर से पहले का रूट सेम रहे गा रोख है कहिं अंग पर्देश के छेत्र के लिए बहुत अच्छा सावे तो आप लोग जानते होंगे कि घगड़िया है मुंगेयर है भागल पूर्ण है बांका है देवघड है अपना कटिहार है नोगचिया है यह सारा का सारा छेत्र जो है अंग पर देश का बता दिया अब बर्सोई से होते वे फिर वो फाइनली उदर चली जाएगी तो जो अपडेट है वो मैं आपको बताता हूं दोस्तों यहां पे आप देख पा रहे होंगे लिखा है रूट में बदलाओ अब भागलपूर मुंगेर होकर चलेगी देवघर से डिवरुगर ट्र होगे तो आएए देखते हैं कि इस अपडेट में क्या लिखा हुआ है यहां पे दोस्तों लिखा हुआ है आप देख पारे होंगे इस माह से सुरू होने वाले देवघर से मतलब यही जनवरी के बात हो रही है डिवरुगर ट्रेन के रूट में बदलाव हो गया है पहले इ इसमें रेलवे ने बदलाव कर अब मोहनपूर हस्डीहा भागलपूर मुंगेर वा कटिहार रूट कर दिया है अब यह ट्रेन रामपूर हाट पाकुर वा मालना नहीं जाएगी गोड़ा सांसट डॉक्टर निसिकान दुवे ने इस ट्रेन को मोहनपूर से हस्डीहा होते गोड़ा जिले के रेल यात凌 को भी सुविधा होगी रेलवे की जहांच रिपोर्ट कानुसार इस रूट से पडिचालन होने पर दो घंटे समय की बच्चत होगी मालदा रामपूर हाट खंड को सबसे महत्वपूर माल ढुलाई मार्ग माना जाता है जबकि इस मार्ग में ढुलाई कम है डिवरूगर मालदा रामपूर हाट देवगड के रास्ते चलने वाली ट्रेन को रामपूर हाट में इंजन रिवर्सल किया विसकता होगी जो लाइन छमता के अलावा एक पड़मुक पड़िचलन बाधा है इसे देखते हुए ट्रेन को वाया कटिहार, मुंगेर, भागलपूर, हस्डिहा, देवगर के रास्ते चलाना जरूरी समझा गया साथ ही इस मार्ग से ट्रेन चलने से देवगर, भागलपूर, मुंगेर, खगरिया, वा कटिहार जैसे सहर कनेक्ट होंगे देवगर से सुल्तानगन जाने वाले सरद्धालूओं को भी सुविदा होगी देवगर से नौर्थ बैंक होते हुए, देवगर तक वरतमान में कोई सीधी रेल कनेक्टिविटी नहीं है दोनों अस्थानों की बीच यह ट्रेन सेवा की सुरुवात होने से इस छेतर के लोगों की यात्रा संबंध जरूतों को पूरा करेगी और इस डेलवे को अच्छा डिटर्न मिलने की उमीद है, देवगर से डिवडुगर सफता में दो दिन चलेगी तो दोस्तों आप जानते होंगे कि भागलपूर से डिवडुगर के लिए पहले एक ट्रेन चला करती थी ब्रंपूत्र में जो डिवडुगर तक जाती थी ट्रेन नहीं रही भागलपूर से नियू जल पाइग जाना पड़ता था फिर वहां पर से डिवडुगर के लिए ट्रेन मिलती थी तो बहुत फाइदा हुआ भागलपूर के लोगों को भागलपूर के साथ मुंग्यर के लोगों को भी देवगार के लिए लोगों को तो पहले से ही फाइदा था चाहे वो दुम Pilu कर जाए या भागलपूर कर जाए तो अल्टिमेटली फायर फायदा इसमें हस्डीहा और वाका भागलपूर के लोगों कुआ देवघर से अगर तल्ला के लिए जो ट्रेन चल रही है जिसे सब रूम तक मतलब बांगलादेश बॉर्डर तक एक्स्टेंशन की बात चल रही है साथ एक्स्टेंशन किया जाए तो देवघर से दो दो लंबी रूट की ट्रेने अब चलने को तयार हो गई है वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धनेवाद आप बिहारियों के साथ इस वीडियो वो साजा कर सकते है और देवघर हो भागलपूर हो यह सभी अंग परदेश के छेत्र हैं वीडियो देखने के लिए आप से भी लोगों का बहुत बहुत धनेवाद आपने अपना बहुमुल समय दिया इसके लिए अपका हर्दिक सुक्रिया जय हिन जय भारत जय अंग परदेश